भारतीय जनता पार्टी और संघी मनुवादी सोच वाले लोग होते हैं और शोषित वंचित समाज से इन्हें नफरत होती है। उत्तरकाशी में एक दलित बच्चे का केस अभी मैंने आपको बताया था जिसे जला दिया गया और 307 आईपीसी की धारा उसमें नहीं लगाई गई। अब एक और मामला बता रही हूं जिससे पुराना है और बच्ची का नाम नहीं बता सकती क्योंकि बच्ची पीड़ित है और यही गाइडलाइंस है सुप्रीम कोर्ट के। वो बच्ची जो है आज प्रताड़ित होने के बाद उसका बलात्कार हुआ था और उसके बाद आज जब पॉक्सो एक्ट के तहत उसका केस चल रहा है और बलात्कार का केस चल रहा है, उस समय उस बच्ची के साथ क्या हो रहा है, वो बच्ची स्कूल नहीं जा रही और प्रशासन सोया हुआ है। डीएम उत्तरकाशी फोन नहीं उठाते। मैंने कई बार फोन किया ताकि उनसे निजी तौर पर इस बारे में बात कर सकूं। अब देखती हूं कि मुख्यमंत्री इसमें क्या करते हैं। मैंने रिधिम अग्रवाल जी जो आईपीएस है उनको भी फोन किया और क्यों किया आपको बता दूं, क्योंकि एक पत्र मिला मुझे जिसमें चंदन रामदास जी ने एक पत्र लिखा है समाज कल्याण अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री होने के नाते, और इसलिए लिखा है कि इस पत्र में लिखा है कि दृष्टिगत प्रकरण का संज्ञान लेते हुए दोषियों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई करने तथा अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम की धारा पंद्रह प छ के अनुसार पीड़िता एवं उसके परिवार को सामाजिक व आर्थिक रूप से पुनः स्थापित करने व पीड़िता की सुरक्षा व पढ़ाई की समुचित व्यवस्था किए जाने हेतु तत्काल प्रभावी कार्रवाई करते हुए कृत कार्रवाई से अधोग हस्ताक्षरी को अवगत कराए। और इस पत्र पे आईपीएस रिधिम अग्रवाल के दस्तखत भी हैं। अब आपको बताती हूं इसके बाद क्या हुआ। एक पत्र लिखा गया और प्रेषक है रिधिम अग्रवाल, अपर सचिव उत्तराखंड शासन। पत्र लिखा गया पुलिस महानिदेशक उत्तराखंड देहरादून, जिलाधिकारी उत्तरकाशी, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक उत्तरकाशी को। और इन्होंने इस पत्र में क्या कहा आखिरी का बता रही हूं। इस संबंध में उक्त संदर्भित पत्र की प्रति संलग्नकों सहित प्रेषित करते हुए यह कहने का निर्देश हुआ है कि कृपया प्रश्नगत प्रकरण की समस्त तथ्यों से परीक्षण जांच कराकर तत्संबंधी जांच आख्या शासन को एक सप्ताह में उपलब्ध कराने का कष्ट करे। और इसमें कठोर कार्रवाई और अनुसूचित जाति जनजाति एक्ट के हिसाब से जो सुरक्षा एवं पढ़ाई लिखाई के लिए पहले निर्देशित किया था चंदन रामदास जी ने, उसी के बारे में इन्होंने आगे लिखा है। अब अगर ये हुआ है तो आप देखिए कि उसमें आगे क्या हुआ, क्या कुछ हुआ, नहीं हुआ। अब इसमें एक और पत्र है जिसके जिसके डिटेल्स मैं आपको दिखाना तो नहीं चाहूंगी, लेकिन ये जरूर बताऊं कि ये जो नोटिस है ये कॉपी मेरे पास है जिसमें अगेन यही सारी बातें आई हैं। लेकिन क्या उत्तरकाशी की का प्रशासन जागा है नहीं, क्योंकि बच्ची डर के मारे स्कूल नहीं जा रही है, जो स्कूल ढाई किलोमीटर के करीब दूर है, क्योंकि उसके अंदर वैसी डर की भी भावना है। उसका एक भाई है जो मानसिक रूप से अस्वस्थ है, माँ है और माँ को इस वक्त उसके घर से, जिस किराए के घर में वो रह रही है, वहां से हटाने की बातें करी जा रही हैं। उसके बारे में भी इसमें नोटिस में बताया गया है कि कैसे एक हजार रुपए प्रति माह के किराए पे वो रह रही है और चार हजार रुपए बकाया हो चुका है, तो जो मकान मालिक है वो उसको वहां से हटाने की कोशिश कर रहे हैं। पुनर्स्थापना, विस्थापन, ये सारे शब्द हैं इस सरकार के लिए, क्योंकि शोषित वंचित समाज की बेटी हो या शोषित वंचित समाज का कोई भी व्यक्ति हो, उनके लिए आपकी सोच क्या है वो भाजपा ने बिल्कुल साफ कर दिया है। अगर ऐसा नहीं है तो उत्तरकाशी के विधायकगण, सांसद जो सब भाजपा के हैं, वो बताएं कि इस बच्ची के साथ इस तरह का अन्याय आखिर क्यों हो रहा है। मैं आपको बता चुकी हूं कि रिदिम अग्रवाल जी का इसमें रोल है। मैं लड़की का नाम अगर नहीं भी ले सकती तो आप समझ सकते हैं कि मैं किसकी बात कर रही हूं, जिस मां को उसके घर से निकालने की कोशिश करी जा रही है, जिसका एक बेटा मानसिक रूप से अस्वस्थ है, बाईस साल का बच्चा है वो, और बेटी के साथ बलात्कार हुआ है, उसका केस चल रहा है, वो स्कूल नहीं जा रही है। इसकी जिम्मेदारी अगर किसी की है तो वो है भ्रष्टाचारियों की सरकार की, बलात्कारियों को संरक्षण देने वाली सरकार की, बलात्कारी जनता पार्टी की, भारतीय जनता पार्टी की सरकार की। सोई सरकार जागो, मुख्यमंत्री होश में आओ और जो सही कदम इस वक्त उठाने हैं इस बच्ची के लिए उसके निर्देश दो।